गुद मॉर्निंग बच्चों फिर से आपका स्वागत है मैं दुलार चंदास हमारा यूट्यूब चैनल इस्टेडी विद दुलार बच्चों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं लेसन फॉर क्लास वन की ये इंगलिस बुक है आज हम लोग इस वीडियो में इसकी पढ़ाई करेंगे इसको थोड़ा सा और बढ़ा कर देते हैं करसर पर ध्यान रखेंगे दिस इस एक एट यह एक बिल्ली है इस चैप्टर में दिस और दाइट को दिखलाए गया है दिस का मतलब होता है यह जो सामने में कोई भी वस्तू हुती है उसके लिए हम लोग दिस यूज़ करते हैं और जो चीजें दूर होती है, उसके लिए हम लोग that यूज करते हैं, this का मतलब यह होता है, और that का मतलब वह होता है, यही चीज इसमें मतलब यहा है, this is a cat, यह एक बिल्ली है, that is a rat, वह एक चुहा है, this is a bird, यह एक पच्ची है, that is a dog, वह एक कुता है, this is a cow, यह एक गाई है, that is a goat, यह एक बकरी है, यहाँ पे दूर है, इसलिए, वाई इसका, यह लेसन फोर है, और लेसन फोर यहाँ पे कम्प्लीट हो जाता है, इसमें, इस लेसन में कोई question answer नहीं है, इसलिए हम लोग, एक साथ, फोर और फाइब को, हम लोग एक साथ ही पढ़ लेंगे, यह लेसन फाइब, it is a doll, यह एक गुडिया है, it is a train, यह एक train है, rail गाड़ी है, train का मतलब बता है, rail गाड़ी, it is a bag, यह एक bag है, it is a cup, यह एक cup है, it is a blackboard, यह एक blackboard है, हिंदी में blackboard को स्यामपट बोलते हैं, it is a duster, यह एक duster है, it is a cap, यह एक टोपी है, it is a bat, यह एक bet है, bet को हिंदी में बल्ला बोलते हैं, लेकिन जादतर बच्चे bet ही जानते हैं, और इस lesson में भरने वाला कुछ question दिया हुआ है, fill in the blanks and read, इसको भरने के लिए और पढ़ने के लिए बोल रहा है, तो हम इसको भर के दिखाते हैं, जैसे कि आप लोग screen पे देख पा रहे हैं, this is a cat, यह एक बिल्ली है, that is a rat, वो एक चुहा है, इस picture को सामने में दिया है, इसलिए this लगाया गया है, और इस picture को दूर में दिया गया है, इसलिए that लगाया गया है, this मतलब यह और that मतलब वा, this is a bird, यह एक पक्ची है, that is a dog, वो एक कुता है, इसके आगे हम लोग देखते हैं, इसके आगे दिया हुआ है, this is a cow, is a यहाँ पर ब्लैंक है, तो is a यहाँ पर पर दिया है, that is a god, this is a cow, यह एक गया है, that is a god, वो एक बक्री है, इसके आगे यहाँ पर पिक्चर दिया हुआ है, look at the pictures, write their names, इन पिक्चरों को देखे और इसके नाम लिखे, इसके नाम लिख दिया है यहाँ पर, cap, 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 duster, train, bag, doll, cup, bat, और blackboard, तो lesson 4 और 5 यहाँ पर पुरी तरह complete हो जाता है, इस वीडियो में इतना ही पढ़ेंगे, इसके आगे पढ़ने के लिए हम लोग, दूसरी वीडियो में इसके आगे पढ़ेंगे, तब तक के लिए, good bye.